हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल asia training में। आज क्लास सिक्स है, तो क्लास सिक्स में हम जानेंगे कि boom lift cylinder किसे कहते हैं और साथ ही में जानेंगे कि ऑपरेटिंग केबिन किसे कहते हैं और hook block किसे कहते हैं, hook block pulley किसे कहते हैं और हुक विथ safety latch किसे कहते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि बूम लिफ्टिंग सिलेंडर किसे कहते हैं। क्रेन के बूम के नीचे लगा यह hydraulic lifting cylinder hydraulic pressure के ऊपर इन या आउट होकर बूम को अप या डाउन करता है। दोस्तों, ये जो बूम लिफ्टिंग सिलेंडर है, boom lift cylinder है, इसका काम है कि क्रेन के जो बूम होता है उसको अप या डाउन करने का। मतलब कि जब क्रेन का बूम लिफ्ट निकलेगा तो जो बूम है हमारा अप होगा। अप होने के साथ साथ क्या होगा, हमारा रेडियस भी घटेगा। जब क्रेन का बूम डाउन होगा, boom lift cylinder जो है अंदर जाएगा, अंदर जाएगा तो क्रेन का बूम डाउन होगा। डाउन होने पे क्या होगा, हमारा रेडियस भी बढ़ेगा। आपने रेडियस के बारे में अभी नहीं जाना है, आने वाले वीडियो में हम रेडियस के बारे में भी बताएंगे। तो आप चित्र में भी इंडिकेट किया हुआ आप आसानी से देख के समझ गए होंगे कि boom lift cylinder किसे कहते हैं। अब आइए जानते हैं कि ऑपरेटिंग केबिन किसे कहते हैं। जिस केबिन में बैठकर ऑपरेटर क्रेन का संचालन करता है उस केबिन को ऑपरेटिंग केबिन कहते हैं। दोस्तों, इसका कहने का ये मतलब है कि अभी जैसा हमने बताया boom lift cylinder के बारे में, जो अप किया जाएगा या डाउन किया जाएगा, वो सब जो होता है वो ऑपरेटिंग केबिन से बैठ के ही ऑपरेट किया जाता है। ठीक है दोस्तों, कोई भी काम हमको करना होगा तो हम ऑपरेटिंग केबिन में बैठ के ही ऑपरेटिंग ऑपरेट करेंगे, उसे ही संचालन, मतलब हिंदी शब्द है संचालन करता है। ये जो लिखा हुआ है ये हिंदी शब्द है, इसे घबराने का नहीं है। जहाँ से बैठ के हम ऑपरेट करते हैं उसे ऑपरेटिंग केबिन कहते हैं। ये आसान सा आप देख भी रहे होंगे चित्र में। अब चलिए जानते हैं hook block किसे कहते हैं। तो hook block, क्रेन के hook block में किसी भी लोड को बांधकर अप या डाउन करते हैं। hook block मतलब क्रेन से कोई भी लोड उठाएंगे हम तो hook block में फंसा के ही उठाएंगे। ये साधारण सा भाषा में आप समझ लीजिए। hook block के बिना जैसे कोई भी वर्क करेंगे हम तो hook block में बांध के ही हम जो है वो वर्क करते हैं, या लोडिंग अनलोडिंग का काम हो या लिफ्टिंग का काम, कोई भी काम हो। ठीक है दोस्तों, अब आइए अब हम जानते हैं कि hook block pulley किसे कहते हैं। क्रेन के hook block में लगी पुल्लियों को hook block pulley कहते हैं। hook block pulley जो हम समझा दें आसान भाषा में दोस्तों, ये जो फाल होता है, आपने कहीं आगे जानिएगा कि फाल किसे कहते हैं। तो फाल जैसे कभी सुने होंगे आप कि चार फाल पे क्रेन है या आठ फाल पे क्रेन है, तो वो जो पुल्ली होता है पुल्ली में ही राउंडिंग होता है वो। ठीक है दोस्तों, उसे ही hook block pulley कहते हैं। वो चक्का टाइप का होता है, ठीक है, उसमें राउंड होता है, दस से बारह राउंड होता है, जिसमें जो है वायर रोप राउंड होकर के जो है hook block में फंसाया जाता है। तो hook block pulley हम चित्र में भी इंडिकेट कर रहे हैं, आप समझ गए होंगे कि hook block pulley किसे कहते हैं और साथ में ये भी जान गए होंगे कि hook block pulley का काम क्या है। वो राउंडिंग का काम है, फाल बढ़ाने का काम, या आठ फाल पे क्रेन रखते हैं आप तो ज़्यादा वेट उठा सकते हैं, चार फाल पे कम वेट उठा सकते हैं। ऐसा ही फाल जो होता है हमारा hook block pulley पे ही होता है। सो दोस्तों आइए अब हम जानते हैं लास्ट वाला कि हुक विथ safety latch किसे कहते हैं। क्रेन के हुक में लगाकर safety latch हुक में लोड को उठाने के लिए फंसाए गए रोप को हुक में से बाहर निकलने नहीं देता है, यह उसे सेफ्टी में रखता है। जैसा कि अभी हमने बताया कि hook block किसे कहते हैं, तो hook block में जो पिन लगा होता है जो कि किसी भी वायर रोप को फंसाए या फिर आ, हम पट्टा को फंसाएंगे उसको बाहर नहीं निकलने देता है, वही इस पिन का काम है। सो दोस्तों चित्र में भी इंडिकेट किया हुआ है, आप आसानी से समझ सकते हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।